आज जो ये सुंदर सी प्यारी सी क्रीम आप देख रहे हो ना, ये क्रीम मैंने आधे सेब से बनाई है और जब आप इसे अपने हाथों से बना के अपने सुंदर से चेहरे पे लगाओगे तो सच कह रही हूँ 10 से 15 दिन में ही आपकी स्किन की काया पलट हो जाएगी। आप इतने ज़्यादा हैरान हो जाओगे और आपको सच में ऐसा लगेगा कि मेरी स्किन पहले से बहुत ज़्यादा चमकदार हो चुकी है। आपके चेहरे पे टाइम से पहले रिंकल्स की प्रॉब्लम है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है या फिर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं, इन सबको रिमूव करने में ये क्रीम आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। और यहाँ तक कि अगर आपके चेहरे पे बिल्कुल भी चमक या निखार नहीं रहता है तो इसे लगाने के 10 से 15 दिन में ही आपकी चमक लौट के आएगी।
ऐसा माना जाता है कि अगर आप खाली पेट एक सेब खाते हो तो आने वाले टाइम में आपको डॉक्टर के पास जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक सेब आपके अंदर की बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनसे आपको छुटकारा दिला सकता है। मैं आपको बताऊंगी कि आपको एक सेब रोजाना खाना भी है, उसके साथ में आपको बनाना है एक ऐसा FACE SERUM। अगर आप इसे मेरे बताए अनुसार अपने चेहरे पे लगाते हो तो आप यकीन मानिए आपके चेहरे की चमक लौट के आएगी। टाइम से पहले आपको रिंकल्स की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। अगर आपको बहुत ज्यादा डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है तो इससे भी आपको छुटकारा मिलेगा, या फिर आपकी स्किन बहुत ज्यादा रूखी सूखी हो चुकी है और आपके चेहरे की चमक एकदम खो सी गई है तो आपके चेहरे की चमक लौट के आएगी। अगर आपने आज का जो ये FACE SERUM है 10 दिन भी अपने चेहरे पे लगा लिया ना, 10 दिन में ही आपकी स्किन पर कमाल हो सकता है। मैं 10 दिन का चैलेंज आपको दे रही हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है, आपको इसे रोजाना ही अपने चेहरे पे लगाना होगा। एक तो आप जब नहा के आते हो ना उस समय पे लगा लीजिए, और एक आपको इसे लगाना है जब आप नाइट में सोने के लिए जाओगे तब आपको लगाना है। ये आपको किस तरीके से बनाना है और कैसे आपको अपने चेहरे की मसाज करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो पे बने रहिए, वीडियो को कंटिन्यू पूरा देखिए जिससे आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाए। तो चलिए फिर देर किस बात की, मैं आपको बताती हूँ कि ये FACE SERUM आपको किस तरीके से बना के, और सोच क्या रहे हो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इस वीडियो पर मुझे सबसे ज्यादा लाइक आपके चाहिए। अभी तक आप लोगों ने मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम दोनों जगह फॉलो नहीं किया तो जल्दी से कर लेना। दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja, जो मैंने नीचे मेंशन की हुई है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि सेब से सीरम आपको किस तरीके से बनाना है अपने सुंदर से चेहरे को और ज्यादा खूबसूरत बनाने के लिए।
तो ये क्रीम तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक एप्पल की, क्योंकि ये apple cream है तो एप्पल की तो सबसे पहले ज़रूरत पड़ने वाली है। आपको क्या करना है, एक सेब लेके इसे आपको अच्छे से पानी से धोना है। आप ध्यान रखें बगैर धुला हुआ सेब आपको यूज़ में नहीं लेना है, नहीं तो आपकी स्किन पे एलर्जी हो सकती है। दूसरा ये है, धोने के बाद आपको इसे कॉटन के कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है। इसके अंदर, इसके ऊपर मतलब पानी नहीं होना चाहिए, ये अच्छे से ड्राई होना चाहिए। उसके बाद आपको इसे एकदम छोटे-छोटे Tukdon Mein cut कर लेना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। आप चाहो तो इससे भी छोटे Tukdon Mein इसे कट कर सकते हो, मतलब जितना बारीक आप इसे कर सकते हो उतना बारीक आप इसे कर लीजिए। करने के बाद, और मैंने आधा ही सेब लिया है, पूरा सेब नहीं लिया है। करने के बाद अब आपको एक ऐसा साफ बाउल लेना है जिसमें मतलब आप मिर्च मसाले वगैरह यूज़ नहीं करते हो, क्योंकि ये क्रीम आपको अपने चेहरे पे लगानी है।
और इसमें जिसे बोलते हैं ना बड़ा चमचा, एक चम्मच होती है, एक चमचा होता है जिसे मतलब हम सब्ज़ी बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसे भर के मैंने लिया है coconut oil. और इसके अंदर जो कटे हुए सेब थे वो भी मैंने डाल दिए। गैस पे मैंने इसे रख दिया है गर्म करने के लिए। अब यहाँ से आगे आपको मेरी बातों को बहुत ही ध्यान से सुनना है, अच्छे से समझना है और उसके बाद आपको इस क्रीम को तैयार करना है। देखिए मैंने यहाँ पे लिया है coconut oil. अगर आपकी स्किन को coconut oil सूट नहीं करता है, आप olive oil ले सकते हो, almond oil ले सकते हो, इन दोनों में से आप कोई भी ऑयल ले सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास में coconut oil है और ये आपकी स्किन को सूट करता है तो आप वर्जिन coconut oil भी ले सकते हो, या फिर ये जो सिंपल वाला मैंने लिया ये भी आप ले सकते हो। लेने के बाद सेब को मैंने इसके अंदर डाल दिया और डालने के बाद मतलब आधा सेब के लिए मैंने एक बड़ा जो चमचा होता है उसे भर के लिया है coconut oil. अब मैंने इसे रख दिया है गर्म करने के लिए। अब आपको ध्यान रखना है, अगर आपने coconut oil लिया है, आपको पता होगा जब हम coconut oil को गर्म करते हैं, अगर आप हाई फ्लेम पे उसे पकाते हो, गर्म करते हो, तो वो बहुत ही जल्दी से जल जाता है और उड़ जाता है। तो आपको जितना हो सके गैस को धीमा करके धीमी आंच पे आपको इसे तैयार करना है, आपको इसे पकाना है। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे पकाओगे तो एक तो आपका ऑयल गायब हो जाएगा, दूसरा ये है जो सेब का इफ़ेक्ट इसके अंदर आने चाहिए, जो सेब के गुण होते हैं वो ऑयल के अंदर आने चाहिए, वो नहीं आ पाएंगे। तो डालने के बाद अब आप देख सकते हो जो तेल है बहुत ही अच्छे से तेज़ गर्म हो चुका है और, और मतलब इसमें बबल्स पड़ने लगे हैं। इस समय पे आपको क्या करना है, एक चम्मच की सहायता से आपको इसे पलटते हुए अच्छे से सेकना है और आपका जो हाथ है ना वो रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप इसे पलटते हुए चारों तरफ से अच्छे से जो सेब है ऑयल के अंदर मतलब अच्छे से पकेंगे और अपना इफेक्ट ऑयल के अंदर छोड़ेंगे, तभी ये क्रीम बहुत ज़्यादा असरदार बनेगी। ऐसा ना हो कि आप डाल के इसे छोड़ दें और नीचे की साइड से जो सेब है वो जल जाए और ऊपर की साइड से कच्चे रह जाएँ। तो आपको पलटते हुए अच्छे से इसे तैयार करना है और इसमें आपको थोड़ा सा टाइम ज़रूर लग जाएगा, पंद्रह से बीस मिनट या फिर बीस से पच्चीस मिनट भी लग सकते हैं जब आप इसे धीमी आंच पे पकाओगे तो। लेकिन एक बार की बनाई हुई क्रीम आपकी कम से कम पंद्रह से बीस दिन आराम से चलेगी। आपको इसे रखना होगा फ्रिज में। मैंने यहाँ पे लिया है coconut oil. जब आप इसे फ्रिज में रखोगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा, जम जाएगा, लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से लिप बाम होती है ना वो सेट रहती है, जम जाती है, उस तरीके से आपकी ये क्रीम तैयार होगी। अगर आप कोई दूसरा ऑयल लेते हो तो वो क्रीम आपकी नहीं जमेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने उलटते हुए पलटते हुए बहुत ही अच्छे से इसे सेका है। सेकने के बाद गैस को मैंने बंद कर दिया और इसे मैंने ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। ये जो मेरा ऑयल था पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। अब मैंने क्या किया, इस ऑयल को एक बाउल के अंदर मैंने निकाल लिया जिसमें भी आपको इसे स्टोर करके रखना है। उसके बाद जो आपके एप्पल जो बचे हुए हैं उन्हें आप अलग रख दीजिए, उन्हें आप किसी भी सब्जी में डाल सकते हो या फिर उन्हें आ, मतलब खा भी सकते हो, उसमें कोई बुराई नहीं है। तो अब आपको क्या करना है, जितना आपका ऑयल है उससे डबल क्वांटिटी में आप इसमें डाल दीजिए एलोवेरा जेल, या फिर जितना आपका ऑयल है उसी क्वांटिटी में आप डाल दीजिए एलोवेरा जेल, ठीक है। अगर एलोवेरा जेल आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो आप इसके अंदर ले सकते हो विटामिन ई ऑयल, और अगर करता है, एलोवेरा भी करता है, विटामिन ई भी करता है, तो दोनों ही आप इसमें ले लीजिए, ठीक है। लेकिन एलोवेरा की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम कर लीजिए, ज़्यादा कर लीजिए, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको इस क्रीम की कंसिस्टेंसी कैसी चाहिए। अगर coconut oil के साथ थोड़ी सी लिक्विड टाइप में भी होगा ना, लेकिन जब आप इसे फ्रिज में रखोगे तब भी ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा एलोवेरा और डाला है, और कुछ नहीं डाला, थोड़ा सा और एलोवेरा डाला है। डालने के बाद इसे मैंने कर दिया अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद इसे जो लगाने का तरीका है, जब आप सुबह नहा के आते हो तब आप एक टाइम लेके अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से मसाज कर लीजिए, और जब आप नाइट में सोने के लिए जाते हो तब भी आप लेके अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से मसाज करके, जब तक जो आपका जो ये सीरम है, ये क्रीम है, आप इसे कोई भी नाम दे सकते हो, अच्छे से अपने स्किन पे लगाइए, मसाज करिए, अच्छे से आपकी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो जाता तब तक आपको मसाज करनी है। ऐसा आप डेली करें और 10 से 15 दिन में ही आप काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग देखो।
तो बना है ना कमाल का फेस सीरम। जैसे मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको बनाना है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको इसे लगाना है और जैसे मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको इसे स्टोर करना है, यानी कि रखना है, ठीक है। ध्यान रखें इसमें पानी बिल्कुल भी आपको नहीं डालना है, पानी की बूंदें इसके अंदर नहीं जानी चाहिए। अगर पानी चला गया तो आपका जो फेस सीरम है ये खराब हो जाएगा। आपको इसे रखना है फ्रीज के अंदर और सच कह रही हूँ 10 से 15 दिन के लिए आप एक बार बना लीजिए। 10 से 15 दिन में जो आपके चेहरे पे चमक आएगी ना, आपने कितने भी महंगे से महंगे मार्केट के फेस सीरम अपने चेहरे पे लगाए होंगे, जो रिजल्ट आपको ये देगा किसी ने भी नहीं दिया होगा। 10 से 15 दिन में ही आपके चेहरे पे बहुत ही गजब का निखार आएगा। और जो आपसे रोजाना मिलते हैं, डेली मिलते हैं, वो आपसे ये जरूर पूछेंगे कि आजकल आपकी स्किन की जो चमक है ना, दिन दुनी रात चौगुनी हो रही है, ऐसा क्या खाती हो, क्या अपने चेहरे पे लगा रही हो जो आपका चेहरा एकदम शीशे की तरह चमक रहा है। तो सोचिए आपको कितनी ज्यादा खुशी होगी, होगी कि नहीं होगी। तो आपको क्या करना है, सोचना नहीं है, फटाफट से किचन से निकालिए एक सेब और फटाफट से जो ये फेस सीरम मैंने आपको बताया है इसे बनाइए और 10 से 15 दिन अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से मसाज करिए जैसे मैंने बताया है। और 10 से 15 दिन के बाद मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला और आपके चेहरे पे कितनी ज्यादा चमक आई। I hope आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई हो। वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, नहीं किया तो कर दीजिए। अब मैं आपसे मिलती हूँ कल नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ। Bye bye.